हेलो दोस्तों, welcome back to our new blog. आज आ, मैं तमिलनाडु के एक छोटे से गांव के अंदर हूँ, आ, किसी काम की वजह से आया हूँ, लेकिन आज का टॉपिक हमारा इससे रिलेटेड तो नहीं है। आज का टॉपिक हमारा कहीं ना कहीं मेरी पहली वीडियो से रिलेटेड है, जिसमें मैंने greater noida के विलास के ऊपर अपनी कुछ प्रतिक्रिया रखी थी जो कि मेरी पर्सनल थी। बट हाँ, मुझे अच्छा लगा कि काफ़ी लोगों ने उसको सराहा है और काफ़ी लोगों ने पसंद किया और कुछ लोगों के क्वेश्चंस भी रहे हैं। कोई भी इंसान है, कोई बात कहता है तो किन्हीं लोगों को वो अच्छी लग सकती है बातें, किन्हीं लोगों को वो बुरी लग सकती हैं बातें। बट यहाँ पे अच्छे बुरे की बात नहीं है, बात है प्रैक्टिकल चीज़ों की। मैं जो भी बात करता हूँ, मैं एज अ कॉमन मैन बात करता हूँ। मैं आप लोगों में से ही एक हूँ और हम लोग मकान लेने के बाद क्या सफ़र करते हैं ना, मैं उन पॉइंट्स को ध्यान में रख कर ही मैंने वो वीडियो बनाई थी। आज उसी का सेकंड पार्ट रहेगा, जिसमें कुछ क्वेश्चंस जो मेरे पास आए थे उन क्वेश्चंस के ऊपर हम आंसर करेंगे और उसके अलावा कुछ और चीज़ें भी देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। और स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज़ आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा दूसरों तक शेयर करें। अगर आप लोगों को मेरा कंटेंट अच्छा लगता है या फिर आप लोगों को मेरी बातें सरल लगती हैं तो आप मेरे साथ जुड़ें ज़्यादा से ज़्यादा। मुझे प्रोत्साहन मिलता है अगर आप लोग मुझे अपना प्यार देते हैं तो। दोस्तों स्टार्ट करते हैं यहाँ पे कि मेरे पास आसपास सही वातावरण है, स्वच्छ वायु है, फ्रेश एयर है, पानी की भी कमी नहीं है और बिजली तो आजकल गांव-गांव में पहुंच चुका है, हरियाली आप देख ही सकते हैं, फ्लैट सिस्टम है नहीं। तो इस गांव में क्या मैं प्लॉट ले सकता हूँ? मेरी पर्सनल राय है, फ्रेश एयर के लिए मैं यहाँ पे चार घंटे, पाँच घंटे, चार पाँच दिन भी मैं बिता सकता हूँ। उसके अलावा शायद मैं नहीं बता पाऊँगा, क्योंकि मुझे आदत नहीं है इस तरीके से सरलता में रहने की, ना ही आप लोगों को है। आप सभी लोग शहर में रहते हैं और शहर में जब आप लोग रहते हैं तो कहीं ना कहीं आपकी आदत बन जाती है गेट टुगेदर में रहने की, किटी पार्टीज़ करने की, इधर उधर घूमने की, दूसरों के साथ शॉपिंग करने की, या बहुत सारे तमाम तरीके हैं अपने आप को एंगेज रखने के। greater noida के अगर विलास में, authority plots में अगर मैं इन्वेस्ट करता हूँ तो कहीं ना कहीं मुझे यही सब देखने को मिलेगा। तो ये चीज़ तो मुझे यहाँ पे भी देखने को मिल रही है और उसे ज़्यादा सस्ती मिल रही है। बेसिस पे तो मैं इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाऊँगा। मैं इन्वेस्टमेंट किसके बेसिस पे करूँगा? पहला क्वेश्चन ये आता है। मैं इन्वेस्टमेंट करूँगा या मैं रहने के लिए लूँगा, या मेरे लिए दोनों ही चीज़ें हैं, इन्वेस्टमेंट प्लस रहना। ये तीन क्राइटेरियाज डिपेंड करती हैं आपके इन्वेस्ट आपके प्रॉपर्टी लेने के ऊपर। पहला होता है कि इन्वेस्टमेंट का है, मुझे शिफ्ट होना नहीं है, तो मैं कहीं पे इन्वेस्टमेंट फ्यूचर का दस पंद्रह साल का मैं ग्रोथ देखकर या फिर वहाँ पे आने वाले जो भी प्रोजेक्ट्स हैं उनके हिसाब से मैंने इन्वेस्टमेंट कर दी और पंद्रह साल तक मैंने छोड़ दिया, दस साल तक छोड़ दिया, जो भी मुझे लगा अर्जेंट बेसिस पे कि हाँ मुझे पाँच साल में ही ग्रोथ मिल गया है, इतना बहुत है क्योंकि I need the urgent money, और मैंने उसको निकाल दिया। ये तो हो गया इन्वेस्टमेंट का। दूसरा आता है कि मैं अगर villa plots greater noida का लेता हूँ लेती हूँ तो मुझे अभी शिफ्ट होना है, प्लस मुझे इन्वेस्टमेंट भी देखना है। तो अभी अगर मुझे शिफ्ट होना है और जहाँ पे मैं हूँ फ़िलहाल वहाँ पर मुझे क्या प्रॉब्लम है वो चीज़ें आप ही जान सकते हैं और उसके बेसिस पे आप डिसीज़न ले सकते हैं। मैं अगेंस्ट किसी के भी इन्वेस्टमेंट के पीछे नहीं हूँ, वो आपकी अपनी राय है, बट मैंने अपनी जो राय दी है वो थोड़ा प्रैक्टिकली प्रूवन दी है, बिकॉज़ लोगों को लगता है कि वो ग्रोथ दे जाएगी, ऑब्वियसली देगी, लेकिन जब मुझे भूख आज लगी है ना तो मुझे रोटी आज ही चाहिए। मुझे ग्रोथ अगर 40 साल के बाद मिलती है तो वो तो किसी भी लोकेशन पे मिल जाएगी दिल्ली एनसीआर के। अगर मैं ग्रोथ के पर्पज़ से इन्वेस्टमेंट करता हूँ तो सबसे बड़ा बेवकूफ़ मैं हूँ। फिर दूसरी बात कही जाती है उसी लोकेशन के लिए कि इंडस्ट्रीज़ आ रही हैं, क्राउड बढ़ेगा और किराए के लिए किराया पे यूँ यूँ हो जाएगा, आपको चुटकी बजाते ही आपका मकान जो है किराए पे चला जाएगा। दोस्तों मैं तो दोस्तों मैं एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ यहाँ पे, मैं एक करोड़ तक की इन्वेस्टमेंट, सत्तर लाख, अस्सी लाख, एक करोड़, सवा करोड़ की इन्वेस्टमेंट किराए के लिए तो नहीं कर रहा। कहीं ना कहीं मेरा इंटरेस्ट है कि वैसे लोकेशन पे मैं प्लॉट लेकर अपना घर बनाकर इत्मीनान से अपने परिवार के साथ, अपने माता-पिता के साथ, अपने बच्चों के साथ, अपनी बीवी के साथ इत्मीनान से रहें, सुकून से रहे। उसी के बेसिस पे जो बाढ़ आई थी लोगों की कि greater noida villas ही परचेस करना है, चाहे वो स्वर्ण नगरी हो, चाहे वो ओमिक्रॉन हो, चाहे वो जू वन टू थ्री हो या कोई भी सेक्टर, सिग्मा हो, वॉटेवर, तो लोगों की बाढ़ आई थी कि चलो चल के देखा जाए। लोगों ने चलकर देखा और कई लोग थे जो रुक गए थोड़ा सा और कुछ लोग थे उन्होंने जल्दबाजी में इन्वेस्टमेंट कर दिया। कर दिया, कोई बात नहीं, आपको डरने की बात नहीं। अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं डरने की बात नहीं है, ग्रोथ ज़रूर आएगा। बट सर आप एक चीज़ देखिए, ये मैंने यूट्यूब से ही दे सुना है कि शायद ये 2003-2004 में ये डेवलप हुआ था और आज 2022 है, ऑलमोस्ट 20 साल हो गए हैं। 20 साल में भी लोग नहीं हैं, तो मैं किराए के लिए तो कर नहीं रहा। अब बात आ जाती है किराया। अभी जो हाल में किराया चल रहा है वो 250 मीटर के प्लॉट में 7,000 से लेके 10,000 तक चल रहा है। अगर मुझे किराया ही कमाना है ना तो मैं 70 से लेके 1 करोड़ के बीच में लगभग 4 से 5 फ्लैट ले लूँगा, 25 लाख के ले लूँगा सर। कुछ लोग तो 22 लाख में भी दे रहे हैं, कुछ लोग 21 लाख में भी दे रहे हैं फ्लैट्स, ठीक है। तो मैं अगर 4 से 5, चलो यार 4 से 5 नहीं होता, तीन फ्लैट, तीन फ्लैट तो ले लूँगा 70 लाख में, 80 लाख में, और तीनों को अगर मैं चढ़ा दूंगा ना नोएडा एक्सटेंशन में, नोएडा के अंदर, greater noida में इवन, क्योंकि छोटे प्लॉट्स बड़ी आसानी से किराए पे चले जाते हैं। अगर मैं दस हज़ार भी पकड़ूँ तो तीस हज़ार रुपये तो मेरे वैसे ही आ गए। तो मैं इसके लिए, मैं किराए के लिए तो नहीं जाऊँगा। हाँ तो दोस्तों अब आगे का कार्रवाई करते हैं कि फिर कहा जाता है कि वहाँ पे आ, क्या आने वाली है, रेलवे स्टेशन या बहुत बड़ा रेलवे स्टेशन बनने वाला है जो नॉर्थ ईस्ट के लिए कॉरिडोर होगा, ये वो। यार रेलवे स्टेशन के ना सारे इलाके मैंने देखे हैं, चाहे वो दिल्ली हो, चाहे वो गुजरात हो, चाहे वो यूपी हो, चाहे वो आंध्रा हो, चाहे वो तमिलनाडु हो, जितने भी रेलवे स्टेशन के आसपास के इलाके हैं, वैसी डेवलपमेंट मुझे नहीं चाहिए। मैं वैसी वैसी जगह पे नहीं रह सकता। अगर मैं सुकून ढूंढता हूँ तो वो सुकून ख़त्म हो जाएगा सर, जैसे ही वो रेलवे स्टेशन बनेगा। मैं सुकून के लिए ही तो मैं दिल्ली से वहाँ पे आ रहा था, लेकिन वो तो फिर ख़त्म हो जाएगा। तो मेरे लिए वो भी रिस्पॉन्सिबल नहीं है, उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी मेरे लिए इन्वेस्टमेंट के लिए नहीं है। फिर किसी सज्जन ने मेरे से पूछा कि नॉर्मली कि यार वहाँ पे डेवलपमेंट तो होगी। सर मुझे नहीं मालूम कि आप लोग डेवलपमेंट को किस हिसाब से देखते हैं। डेवलपमेंट ज़रूर होगी सर, दिल्ली एनसीआर का इलाका है तो डेवलपमेंट क्यों नहीं होगी। लेकिन अगर मुझे भूख आज लगी है ना तो मुझे रोटी आज ही चाहिए। मुझे इन्वेस्टमेंट अगर मैंने पाँच साल के लिए की है और इंक्रीमेंट चाहता हूँ ना, तो मैं मुझे उसके हिसाब से सोचना पड़ेगा, ठीक है। मुझे सुकून चाहिए था, आपने सुकून छीन लिया रेलवे स्टेशन लाकर। मुझे मुझे सुकून चाहिए था, लेकिन आप मैं इंडस्ट्रीज लाकर वहाँ पे पोल्यूशन पैदा कर रहे हो। मुझे हॉस्पिटल नहीं दे रहे हो सर, पोल्यूशन के बाद मुझे अगर अस्थमा हो जाए या फिर मुझे कुछ बीमारी हो जाए, लेकिन हॉस्पिटल से आप प्रॉपरली नहीं दे रहे हो, स्कूल प्रॉपर आप नहीं दे रहे हो। जो एक निजी ज़िंदगी है, मैं कमा के इसलिए रहा हूँ, मैं अपने बच्चों को अच्छा परवरिश देने के लिए, अच्छी शिक्षा देने के लिए और घर वालों को एक अच्छा माहौल देने के लिए मैं कर रहा हूँ। लेकिन अच्छा माहौल ख़त्म हो जाएगा दस साल के बाद, ठीक है। और बच्चों की शिक्षा, बच्चे तब तक बड़े हो जाएंगे सर, स्कूल भी नहीं आएंगे <laughs> तो बच्चों के बच्चे पढ़ेंगे, तो फ़ायदा नहीं है सर मेरे को। मेरे को चाह, मैं चाहता था कि मेरे बच्चे पढ़ें, लेकिन अब जिस तरीके से डेवलपमेंट हो रही है बहुत स्लो ग्रोथ में, तो वो मेरे बच्चे के बच्चे ही पढ़ेंगे। ये सब कारण होते हैं जिसकी वजह से मैं से मैं इन्वेस्टमेंट बहुत तरीके से करता हूँ। दोस्तों अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो सबसे पहले दो सेक्टर्स को पकड़ लो, स्कूल और हॉस्पिटल्स। ये दोनों सेक्टर्स हमेशा प्रॉफिटेबल होते हैं और ये दोनों सेक्टर्स वहीं पे लगाए जाते हैं जहाँ पर आबादी होती है, तो या डेवलपमेंट होने वाली होती है, या डेवलपमेंट श्योर शॉट है कि होगी दस साल के बाद। आपको अगर कोई भी प्रोजेक्ट लेना है, चाहे वो विला ही हो, चाहे वो कहीं पर भी हो, चाहे कहीं पर प्लॉट हो या फ्लैट हो, आप इन दोनों पे ज़रूर फोकस कीजिएगा। Number of hospitals, number of schools, अगर ये ज़्यादा तौर पर हैं और इनकी कंस्ट्रक्शन चल रही है या अगले पाँच साल में प्रपोज्ड हैं या बनकर तैयार हो जाएंगे, ज़रूर आप इन्वेस्टमेंट कीजिए। कि सोच परख कर फिर से मैं कहता हूँ कि आप अपनी डिसीज़न लीजिए, क्योंकि आपका पैसा आपके काम आ जाए, मैं यही चाहता हूँ। आपका पैसा किसी और के काम आए, मैं ये नहीं चाहता। सभी लोग अभी तक मिडिल क्लास में यूज़ हो रहे हैं, केवल यूज़ हो रहे हैं। कभी कोई गवर्नमेंट यूज़ करती है तो कभी कोई सरकारी डिपार्टमेंट का अधिकारी यूज़ करता है, कभी बैंक का अधिकारी करता है, कभी एजेंट करता है, कभी प्रॉपर्टी डीलर करता है, कभी कोई सब्जी वाला करता है। हम लोग केवल पिसने के लिए बने हैं क्या सर? सही से सोचेंगे, सही से इन्वेस्टमेंट करेंगे, क्योंकि पैसा आपका है तो ये आपको ग्रोथ देगा। दोस्तों अगर मैं आपसे एक बात कहूँ कि दिल्ली में एक ऐसा इलाका है जहाँ पर दस साल के अंदर ना टेन एक्स का ग्रोथ दिया हुआ है उसने, मैं लोकेशन का नाम नहीं लूँगा, जो वहाँ पे कीमत थी पंद्रह लाख के फ्लैट्स की ना, आज की कीमत है वहाँ पे एक करोड़ से ऊपर। इससे बेटर ग्रोथ ने मैंने नहीं देखा आज तक। और अगर विला में इतना ही दम था ना, तो आज की डेट में जो बीस साल में ग्रोथ के बाद मुझे डेवलपमेंट मिलनी चाहिए थी या फिर इंक्रीमेंट होना चाहिए था, वो चीज़ मुझे नहीं दिखाई दे रहा। प्लस अगर वो दिखाई मेरे को दे भी जाता, अगर किराया वहाँ पे अगर अच्छा होता, मैं उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी देख लेता, लेकिन वो भी चीज़ें मुझे नहीं दिखाई दे रही हैं। तो ये सारे कारण थे जिसकी वजह से मैंने विला, greater noida के विलास पे इन्वेस्टमेंट ना करने की सोची। मुझे अच्छा लगा था, लेकिन मैं जब जा रहा हूँ, बार बार जा रहा हूँ और बार बार उसको देख रहा हूँ, तो लोगों को लग रहा है कि शायद मैं ख़रीद लूँगा। नहीं भाई, मेरा पैसा मेरा है, मैं इतनी आसानी से नहीं ख़रीदूँगा, क्योंकि बड़ी मेहनत से कमाया हुआ ये पैसा है। ये ब्लैक मनी को वाइट मनी करके नहीं कमाया हुआ सर। तो मैंने मेहनत से कमाया और मैं इसको देख परख कर अच्छी जगह पे इन्वेस्टमेंट करूँगा। कम खा के बढ़े हुए रेट्स पे मैं कभी भी दाव नहीं खेलूँगा। इन्वेस्टमेंट बिल्कुल होगी, डेवलपमेंट बिल्कुल होगी greater noida के इन प्लॉट्स पे, लेकिन इतनी जल्दी नहीं होगी। जो 20 साल में नहीं हो पाया वो अगले 10-15 साल ले जाएगा। यानी कि किसी की एज अगर 30 साल थी ना, वो 40 साल का है और अधेड़ उम्र मतलब 50 साल का अगर वो हो जाएगा ना, तब जाकर डेवलपमेंट के बारे में वो सोच सकता है। तब तक वो 10 साल के बाद रिटायर होने वाला है और बुढ़ापे की कुर्सी पे ऐसे ऐसे झूल रहा होगा कि काश मैंने कहीं और इन्वेस्टमेंट कर ली होती। तो सर उस तरीके की नौबत नहीं आने दीजिए, जिसकी वजह से मैंने वो वीडियो बनाई थी और आज की ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। मैं चाहता हूँ कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा मेरे साथ इस मुहिम में जुड़े, ताकि कोई भी इंसान मिडिल क्लास के साथ खिलवाड़ ना कर सके आज के बाद से। अब जो डेवलपमेंट पिछले 20 साल में नहीं हुई, वो डेवलपमेंट अगले 20 साल में होगी या 15 साल में होगी, मैं वेट नहीं कर पाता। मुझे थोड़ा सा आदत है, आ, मेरी आदत जो है ना वो सही इन्वेस्टमेंट राइट टाइम पे करने की है, और मुझे नहीं लगता कि ये इतना बड़ा ग्रोथ आप लोगों को हम यूं ही दे देंगे, केवल इस वजह से क्योंकि वो आपको लोकेशन पसंद नहीं है। आप किस लिए सेल कर रहे हैं सर अगर इतनी अच्छी लोकेशन है? हमने भी इंडस्ट्रियल, हाँ हाँ ठीक है, मैं मान गया कि इंडस्ट्रीज़ आ रही हैं, रेट डेवलप होंगे, आसपास में डेवलपमेंट बढ़ेगी। इंडस्ट्रीज़ का हाल हमने देखा है sir, Mayapuri industrial area, Naraina industrial area, आपका उद्योग विहार हो गया, नरेला चले जाओ सर, आसपास की इंडस्ट्रीज़ की वजह से क्या बुरा हाल हो रहा है ना लोकेशन का। तो मैं तो नहीं चाहूँगा कि अगले दस साल के बाद जो मेरी इन्वेस्टमेंट है वो मुझे खुद ही खटकने लग जाए और मैं एक अच्छे ग्रोथ के बाद उसको सेल कर दूँ। नहीं, मैं किसी और को फंसने नहीं दूँगा सर। मैं चाहता हूँ कि हर एक मिडिल क्लास की इन्वेस्टमेंट वो उस टाइम से करना चालू कर दे जब वो 18 इयर्स का हो जाता है, जब भी वो कमाने लग जाता है, चाहे वो 18 साल हो चाहे 25 साल हो। नॉर्मली हम लोग 30 साल का एवरेज अगर मैं पकड़ूँ, 30 साल की एज में हम लोग कोई भी मकान खरीदने के लिए या फ्लैट खरीदने के लिए हम लोग लोन के लिए अप्लाई करते हैं और हम लोग खरीद लेते हैं तीस साल। चाहे कुछ लोगों का होता है थर्टी फोर ईयर्स में, कुछ लोगों का होता है अट्ठाईस साल में, कुछ लो, लोगों का होता है कि फोर्टी ईयर्स में जाके वो फ्लैट या मकान खरीदने के लिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं एक एवरेज पकड़ूँ थर्टी ईयर्स में अगर कोई इंसान मकान लेता है तो उसको बीस साल का लोन मिलता है। First of all middle class family के पास इतना पैसा नहीं है सर कि वो एक ही बार में एक ही शॉट में कोई भी मकान या प्लॉट या विला खरीद सकता है, तो वो लोन पे जाएगा। तो वो लोन के बेसिस पे अपने मकान को ख़रीदता है या फिर प्लॉट को लेने की कोशिश करता है। और वो लोन की जो क्राइटेरिया होती है बैंक के द्वारा वो दी होती है बीस साल के लिए। और अगर मैं देखूं 20 साल में ऑलमोस्ट जितना भी हम लोगों ने लोन लिया होता है उसका डबल के आसपास का एवरेज होता है। अगर हमने 20 लाख रुपए लोन लिया है तो हम लोगों को भरना पड़ता है 42, 44, 38, 36, whatever the payment terms you have choosed. तो उसके अगर एवरेज देखूँ तो डबल के आसपास देना पड़ रहा है। क्या मेरी investment 10 साल के अंदर मुझे उतना रिकवरी दे पाएगी? इन सब पॉइंट्स पे आपको सोचना होगा before going for any kind of investment और प्लॉट परचेसेस और वॉट एवर। लोगों सभी लोगों से अनुरोध है जो भी अपना फ्लैट या विला सेल पे करना चाहते हैं या एजेंट के थ्रू सेल कर रहे हैं, प्लीज़ हम सभी ग्राहकों को ना एक वैलिड रीज़न दे दें, प्राइस इंक्रीज़ क्यों हुआ पिछले छः सात महीनों में, ऐसा क्या आ गया कि हम लोग उस प्राइस को पचा पाए। चाहे वो नब्बे मीटर की बात करें, चाहे 120 मीटर की करें, चाहे 200 मीटर, चाहे वो 250 मीटर, चाहे 300 मीटर, कोई सा भी प्लॉट उस लोकेशन पे हम लोग क्यों लें इतने हाई प्राइसेस में। चलिए मिलते हैं अगले व्लॉग या वीडियो के अंदर आपसे। इसी सिलसिले में मैं और बात करूंगा। प्यार देते रहें, सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक ना करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी और आप मेरा साथ यूं ही देते रहेंगे।